दोस्तों, एक महिला को यानी चार बच्चों की माँ होती है और उसे उसके ही पति का जो दोस्त है उस पर दिल आ जाता है और वह उस अपने पति को छोड़ करके उसके दोस्त के साथ में लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग जाती है। दरअसल दोस्तों, उसको उस लड़के से प्यार हो जाता है और वह उस लड़के से प्यार इतना कर जाती है कि वह अपने पति को छोड़ करके उस लड़के के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग जाती है। दोस्तों, ऐसा प्यार है जो इतना परवान चढ़ जाता है कि चार बच्चों की माँ है, वह प्यार में इतनी पागल हो जाती है कि वह अपने बच्चों को छोड़ करके और अपने पति को छोड़ करके एक दूसरे युवक के साथ में, यानी उसके ही पति का दोस्त होता है और उसके साथ में वह चली जाती है, यानी कि लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग जाती है। दोस्तों, प्यार है, कहते हैं ना कि अंधा होता है, लेकिन इतना अंधा होता है यह नहीं देखा था। लेकिन आजकल जो प्यार है वह इतना अंधा हो गया है कि वह कुछ भी नहीं देखता है, न जात देखता है, न पात देखता है, न धर्म देखता है, न मजहब देखता है और न ही दोस्तों कोई आड़ में बच्चे आते हैं। अब देखिए, आपके सामने ऐसी ही एक कहानी है और इस वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा हौसला है वह बढ़ता रहे और मैं आपके सामने ऐसे ही नई नई कहानियां है वह सुनाता रहूं। दरअसल दोस्तों, ये पूरा मामला है ये चूरू जिले का है और चूरू जिले के Rajgarh इलाके का ये पूरा मामला है, जहां एक महिला होती है और महिला के चार बच्चे होते हैं। शादीशुदा महिला थी जिसके चार बच्चे थे और उसका पति है वह दिहाड़ी मजदूरी करता है और उसके साथ में उसका दोस्त होता है, वह भी दिहाड़ी मजदूरी उसके साथ करता रहे और इसके इसी वजह से उस दोस्त का उसके घर आना जाना रहता है। करीबन तीन साल पहले उस दोस्त के साथ उस महिला की जान पहचान हो जाती है। वह उसके साथ बातचीत करने लग जाती है, फोन के जरिए दोनों में आपस में बातचीत होने लग जाती है और बातचीत होते होते बात है वह प्यार तक पहुंच जाती है, यानी दोनों है एक दूसरे को प्रपोज कर देते हैं, दोनों प्यार करने लग जाते हैं। और एक महिला है वह अपने पति से तंग आती है क्योंकि उसका पति है शराब पीता है और शराब पी करके उसके साथ मारपीट करता है। वह महिला का जो पीहर है वह हरियाणा में मोट लोहारी गांव है, वहां की वह महिला रहने वाली थी जहां इसका पीहर था और वह उसकी शादी है करीबन दस बारह साल पहले इसी गांव में यानी Rajgarh में हुई थी और उसके बाद से वह Rajgarh ही रह रही थी। लेकिन तकरीबन तीन महीने पहले वह अपने पीहर में रह रही थी मोट लोहारी गांव और वहां से वह करीबन एक सप्ताह पहले ही यहां Rajgarh आती है और उसके बाद में उसका पति है, जैसे ही वह Rajgarh आती है उसका पति शराब के नशे में उसके साथ मारपीट करता है और उसे घर से भगा देता है। अब महिला है वह एक बच्चे को लेकर के उसी जो उसका दोस्त था जिसका नाम अनिल होता है वह उस अनिल के पास चली जाती है और वो दोनों है यानी Rajgarh से गांधीनगर गुजरात चले जाते हैं और वहाँ पर जाकर के दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग जाते हैं, यानी दोनों शादी कर लेते हैं कोर्ट में जाकर के और वहाँ पर आराम से रहने लग जाते हैं। और तीन बच्चे थे, वह महिला है उसके अपने पति के पास छोड़ जाती है, यानी दादा दादी के पास में तीन बच्चों को छोड़ करके वह महिला है उसी जो पति का दोस्त था उसके साथ में गांधीनगर गुजरात चली जाती है और उसके बाद में वहाँ रहने लग जाती है। और उसका पति है वह शराब के नशे में धुत रहता है और वह उसके साथ मारपीट करने के कारण ही तंग आकर के वह उसे छोड़कर चली जाती है। पूरा मामला है वह प्रेम प्रसंग का है, क्योंकि महिला को उसके दोस्त, जो पति का दोस्त था, उसे प्यार हो जाता है और प्यार इतना गहरा हो जाता है कि वो एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते। उनका प्यार इतना परवान चढ़ जाता है कि वे दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। महिला की उम्र है वह तीस साल होती है, जबकि युवक है जो उसका बॉयफ्रेंड होता है उसकी उम्र उनतीस साल थी। दोनों ही छोड़ करके गाँव और चले जाते हैं गुजरात और वहाँ जाकर के कोर्ट मैरिज कर लेते हैं और वहाँ लिव इन रिलेशनशिप में रहने लग जाते हैं। जब इस बात का पता है उसके पति को चलता है, उसके परिवार वालों को चलता है कि वह अपने प्रेमी के साथ यानी उस अनिल के साथ वह भाग गई है और वह गुजरात गांधीनगर चली गई है, तो उसका पति है वह थाने में रिपोर्ट दर्ज कराता है और उसे रिपोर्ट दर्ज करा करके उसे जान से मारने की धमकी देता है दोनों को। जब ऐसी धमकी है वह दोनों प्रेमी जोड़े को मिलती है तो दोनों की जान है वह हलक में आ जाती है, यानी कि कहते हैं ना कि जान के लाले पड़ जाते हैं। दोनों घबरा जाते हैं कि अब होगा क्या, क्योंकि दोनों भाग तो जाते हैं, कोर्ट मैरिज भी हो जाती है, लिव इन रिलेशनशिप में भी रहने लग जाते हैं। लेकिन कहते हैं ना कि दोस्तों जब जान की जब जान की बात आती है तो दोस्तों हर एक इंसान घबरा जाता है, क्योंकि जान है तो जहान है। इसलिए दोनों को जान से मारने की जब धमकी मिलती है तो दोनों की जान है वह हलक में आ जाती है। दोनों घबरा जाते हैं कि अब होगा क्या और कैसे हम दोनों बच पाएँगे। ऐसी ही बात सुन करके दोनों के कहते हैं ना कि घबराहट हो जाती है, पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाती है और दोनों को कहते हैं ना कि खाना है वह भी हजम नहीं होता है, क्योंकि जान से मारने की धमकियाँ हैं लगातार उनको मिलती रहती है। महिला का जो पीहर पक्ष है वह भी उन्हें धमकी देता है। जो हरियाणा का मोट लोहारी गाँव है वहाँ की वह महिला रहने वाली थी, लेकिन महिला यही कहती है कि उसका पति शराब पी करके उसे मारता है, पीटता है, इससे वह परेशान होकर के वह अपने प्रेमी के साथ भाग गई। यानी कि उसका तीन साल पहले उसी अनिल के साथ में प्रेम प्रसंग हो गया था, क्योंकि मजदूरी के बहाने यानी मजदूरी करते थे दोनों एक साथ, इसलिए अनिल का उसके घर आना जाना रहता था और उसके बाद में उसकी जो जान पहचान थी वह अनिल के साथ हो जाती है और वह उसके साथ में बातचीत करने लग जाती है। दोनों के साथ दोनों की इतनी गहरी बातचीत होने लग जाती है कि दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं पाते हैं और उसके बाद चले जाते हैं। लेकिन धमकियाँ है वह दिन प्रतिदिन बढ़ती जाती है उनसे जान से मारने की। तो दोनों प्रेमी जोड़ा है वह एक ही सोचते हैं कि कैसे भी कर करके हमें एसपी साहब के सामने पेश हो जाना चाहिए। तो दोनों चूरू आ जाते हैं और चूरू आने के बाद एसपी दफ्तर चले जाते हैं, यानी पुलिस अधीक्षक के ऑफिस जाकर के उसके सामने पेश हो जाते हैं और जाकर के कहते हैं कि सर हमें सुरक्षा चाहिए। एसपी साहब कहते हैं कि बात क्या है, पूरा पूरी बात बताइए। एसपी साहब उनकी पूरी बात सुनते हैं तो महिला कहती है कि सर मेरा पति है वह मुझे मारपीट करता है, शराब पी करके मुझे बहुत ज्यादा मारता है, पीटता है, इससे मुझे तंग आकर के मुझे ऐसा कदम उठाना पड़ा और मैं इस लड़के के साथ में रहना चाहती हूँ। ये लड़का बहुत ही अच्छा है और ये मुझे बहुत ज्यादा खुश रखता है, इसलिए मैं इस लड़के के साथ में रहना चाहती हूँ। लेकिन मेरा पति है और मेरे जो परिवार वाले हैं, जो ससुराल पक्ष के लोग हैं, वह मुझे मार जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, मुझे भी धमकी दे रहे हैं और मेरे इसे जो प्रेमी है मेरा उसे भी धमकी दे रहे हैं जान से मारने की, इसलिए हमें सुरक्षा की जरूरत है। तो एसपी साहब कहते हैं कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आप यहाँ आए हो और आप अपनी मर्जी से यहाँ इसके साथ में रहना चाहते हो तो आपको कोई रोकने वाला नहीं है, क्योंकि ऐसा आजकल तो वैसे भी नियम है और आप दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो और आपके सामने आप कोर्ट मैरिज भी कर चुके हो, तो क्या दिक्कत है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, आप आराम से रह सकते हो। तो महिला कहती है कि ठीक है सर। अब एसपी साहब उन्हें सुरक्षा दे देते हैं और दोनों अपने घर चले जाते हैं। दरअसल दोस्तों ऐसे मामले हैं वह दिन प्रतिदिन Rajasthan नहीं बल्कि पूरे भारत देश में ऐसे काम हो रहे हैं और ऐसे ही मामले हैं। आजकल ये लिव इन रिलेशनशिप वाला जो मामला है, जो नियम है, यह बहुत ही खतरनाक चल रहा है कि लोग हैं वह अपने पति को छोड़ करके लिव इन रिलेशनशिप में दूसरे पति के साथ महिला रहने लग जाती है और उसके साथ जब भी कोई धमकियाँ मिलती है तो एसपी साहब के सामने पेश हो जाते हैं और उसके साथ पास सुरक्षा की मांग करते हैं तो सुरक्षा उन्हें मिल जाती है। दोस्तों ऐसे मामले बहुत ज्यादा हो रहे हैं और ऐसे ही मामले हैं लगातार बढ़ते जा रहे हैं, रुकने का नाम भी नहीं ले रहे हैं। तो दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और दोस्तों ऐसे मामलों को कैसे रोका जाए इसके लिए कमेंट में जरूर बताना कि कोई ऐसा नियम बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए।